कहते हैं, हाथ कंगन को आरसी क्या और पढ़े लिखे को फारसी क्या। China ने भेजा युद्धपोत भारत के मिसाइलों के परीक्षण को रोकने के लिए, पर यहाँ भारत ने बड़ा वाला गच्चा दे दिया। जहाँ एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ आखिरकार सूडान में भारत ने नौसेना, वायुसेना दोनों को उतार दिया है। जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। सूडान के हालात सामान्य तो होते हुए दिख नहीं रहे हैं और ये लंबे समय तक सामान्य नहीं होंगे। इसलिए नहीं होंगे क्योंकि जहां पर देश का रक्षक ही आपस में लड़ने लगे वहां पर शांति बहुत जल्दी स्थापित बिल्कुल नहीं होती है। लेकिन यहाँ समस्या ये हो गई है कि दुनिया भर के राजनयिक और नागरिक भी यहाँ पे फंसे पड़े हैं। बहुत सारे लोगों को निकाला जा रहा है, लेकिन अभी भी बहुत सारे लोग हैं जो यहाँ फंस चुके हैं। सूडान में लोगों को निकालने के लिए देश अपना अपना काम भी कर रहे हैं, लेकिन इन सब के बीच में मिस्र के राजनयिक को गोली भी लग गई है। अब तक कहा जा रहा है 400 से ज़्यादा आधिकारिक मौत है, लेकिन ये संख्या और भी ज़्यादा बड़ी दिखेगी। वैसे तो कहा गया कि ईद में एक संघर्ष विराम देखने को मिलेगा, लेकिन असलियत में जमीनी हकीकत ये है कि कोई संघर्ष विराम देखने को नहीं मिला। ईद उल फितर पर तीन दिन की छुट्टी के साथ घोषित संघर्ष विराम के बावजूद हिंसा हुई, भारी गोलीबारी हुई, शहर विस्फोटों से दहल गया। खार्तूम स्थित हवाई अड्डे के ऊपर तो घना काला धुआं छा गया। अब आप सोचिए कि किस तरीके से यहाँ पर एक दूसरे से सेना और सेना का अर्धसैनिक बल लड़ रहा है। अमेरिका ने तो अपनी सेना यहाँ पर उतार दी, सेना उतार कर अपने लोगों को निकाला, तो वहीं इटली ने सूडान से 140 नागरिकों की निकासी के लिए जिबूती में अपने सैन्य विमान भेज दिए। सूडान के साथ बातचीत चल रही है, पर इसके बावजूद सारे लोगों को निकालना संभव नहीं हो रहा है। जनरल अब्दुल फतेह बुरहान के नेतृत्व में सूडान की सेना और जनरल मोहम्मद हमदान डागले के नेतृत्व में रैपिड सपोर्ट फोर्स आपस में लड़े जा रहे हैं और खार्तूम इस वक्त वीरान नजर आ रहा है। इन सब के बीच में भारत के लोग भी फंसे हैं और भारत ने अब इसके लिए एक्शन लेना शुरू कर दिया है। सूडान में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए भारत सरकार जहां सऊदी यूएई की मदद ले रही है, तो वहीं अब भारत सरकार ने और बड़ा कदम उठा लिया है और अब भारतीय नौसेना ने गश्ती जहाज को सीधे सूडान में घुसा दिया है। ये जहाज सूडान के बंदरगाह पर पहुंच गया है, लेकिन जिस तरह के हालात यहाँ पर है उसकी वजह से लोगों को बाहर निकाल पाना काफी मुश्किल और जोखिम भरा मिशन होगा। वैसे आपको बता दें, इसके साथ ही भारतीय वायुसेना ने भी दो ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट को सऊदी अरब के जेद्दा में तैनात रखा है। भारत लगातार सूडान के खार्तूम में जमीनी हालात पर नजर बनाए हुए है। यहाँ की स्थिति को देखते हुए आगे के मिशन को अंजाम देने की बात कही जा रही है। भारतीय विदेश मंत्रालय के अनुसार भारत की आपातकालीन योजना तैयार है, लेकिन खार्तूम में जिस तरीके से चल रहा है सब कुछ इतना आसान नहीं होने वाला है। ये तो खार्तूम की और सूडान की स्थिति को देखते हुए ही लग रहा है, पर आखिरकार अब दुनिया भर के देश अपनी अपनी सेना भेजने लगे हैं और सेना भेजकर अपने लोगों को निकालने की कोशिश कर रहे हैं। इसमें भारत भी अब शामिल हो गया है। खैर, उम्मीद की जा रही है कि भारतीयों की वापसी सही तरीके से हो जाएगी। वैसे हालात जैसे हैं उन्हें देखकर तो दिल की धड़कनें बढ़ जाएंगी। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ आपको याद होगा हाल ही में भारत ने धूम धड़ाका शुरू किया। भारत ने लगातार ऐसी मिसाइलों का परीक्षण करना शुरू किया जो चीन की दिल की धड़कनों को बढ़ा दे। फिर भारत ने नोटम जारी किया। एक साथ तीन नोटम को देखकर बौखला गया China. और China ने क्या किया, अपने जासूसी जहाज को भेज दिया कि जाओ और श्रीलंका में हम्बनटोटा पोर्ट के पास जाकर खड़े हो जाओ, अंडमान निकोबार के आसपास रेकी करना शुरू कर दो, जासूसी करना शुरू कर दो कि आखिर भारत क्या परीक्षण कर रहा है, क्या बना रहा है। ये खबर भारत तक भी पहुंच गई कि China से China का जासूसी जहाज निकल चुका है। अब प्रश्न इस वक्त ये उठता था कि भारत क्या करता, क्या इन परीक्षणों को जारी रखता उसी डेट पर, उसी समय पर, या फिर कुछ और करता, कैंसिल कर देता, जैसे कि भारत ने एक बार कैंसिल करा है। लेकिन भारत ने इस बार गच्चा दे दिया China को, और China को समझ में भी नहीं आया होगा कि भारत कुछ ऐसा करेगा, दिखाएगा कुछ और और कर कुछ और देगा। भारत ने चुपचाप एक महापरीक्षण किया है और ये महापरीक्षण सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। इसलिए ज़्यादा ज़रूरी है कि जिस तरीके से परमाणु संपन्न शक्तियां हैं, ये अगर आपस में लड़ती हैं और परमाणु मिसाइलों को अपने देश की ज़मीन से करीब हजार से ऊपर किलोमीटर दूर तक नहीं मारकर गिराया गया, तो फिर ये कोई काम की नहीं रह जाएगी कि अगर हमने अपने ही आसमान में मारकर गिराया। क्योंकि परमाणु मिसाइलें, परमाणु बम रेडिएशन वाले होते हैं, हवा से लेकर पानी तक हर जगह रेडिएशन फैलाते हैं। अगर हमने इसे आसपास में मारा तो फिर भी हवाओं के साथ वो सारे पार्टिकल्स और रेडिएशन हमारे देश में भी घुस जाएंगे, तो फिर उन मिसाइलों को मार गिराने का कोई मतलब नहीं बनता है। भारत को कुछ ऐसा तैयार करना था जो ऐसी मिसाइलों को हजार किलोमीटर दूर दुश्मन के ही क्षेत्र में मारकर गिरा दे, यानी तुम्हारा बम तुम्हारे सर पर ही लगेगा। कुछ ऐसा करना चाहता था भारत। और आपने देखा होगा भारत ने रूस से एस फोर हंड्रेड खरीदा। रूस ने भी इस बात को लेकर वादा किया कि हम आपको सारे एस फोर हंड्रेड दे देंगे, समय पे दे देंगे। तीन तो अब तक मिल चुके हैं और जल्द ही बाकी दो का भी ऐलान होगा। पर इन सब में एक चीज देखने को मिली कि भारत रूस के भरोसे नहीं बैठा हुआ है, बल्कि भारत ने अपने देसी S four hundred B M D पर काम करना लगातार जारी रखा है। अब बी एम डी को लेकर पहले से ही ये जाहिर किया जा चुका है कि ये एक ज़बरदस्त मिसाइल डिफेंस सिस्टम है और अब जो भारत ने परीक्षण किया है वो बीएमडी का एक महापरीक्षण है। लेकिन ये परीक्षण भारत ने थल से नहीं, बल्कि भारत ने इसे नौसेना के लिए परीक्षण किया है कि कैसे हम अपने नौसेना से, अपनी मिसाइलों से 5000 किलोमीटर दूर मारकर गिरा दें दूसरी मिसाइल को। इसे कहते हैं एडी वन मिसाइल इंटरसेप्टर। और बीएमडी का ये परीक्षण इन दिनों बीच में ही कर लिया गया। 5000 किलोमीटर एक बहुत बड़ी रेंज है। कोई मिसाइल अगर भारत की तरफ बढ़ती है और ये इंटरसेप्टर मारकर उस मिसाइल को उसी देश में गिरा दे तो परमाणु मिसाइल होगी तो उस देश में बहुत बड़ी तबाही लाएगी। भारत ने इसका सफल परीक्षण कर लिया है और इस परीक्षण के बाद भारत के नौसेना की ताकत काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी। वैसे भारत अपनी नौसेना को बहुत ज़्यादा मजबूत बना रहा है, इसलिए क्योंकि China से अगर लड़ाई होगी तो दो की भूमिका बहुत ज़्यादा होगी, पहली नौसेना और दूसरी वायुसेना। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, comment कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।